नमस्कार, Himachal Today देख रहे हैं आप, मैं हूं गौतम ठाकुर। और आज के मुद्दे में मुद्दा बहुत अहम मुद्दा है युवाओं के मतों का और उन मतों पर गिद्ध नजर का। 2024 के लोकसभा चुनावों को लेकर हाल ही में आयोजित भाजपा राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने युवा वर्ग को जोड़ने का जो मंत्र दिया है वो कांग्रेस जनाधार के लिए घातक साबित हो सकता है। मोदी मंत्र के अनुसार बीजेपी देश भर में युवा मतदाता को, विशेषकर वो मतदाता जो पहली बार अपने मताधिकार का प्रयोग करने वाला है, उसे भगवा रंग में रंगने की तैयारी में है। तो इसे लेकर भी पहले दौर में यूपी से मुहिम आरंभ भी कर दी गई है, जहां एक जनसभा के बाद भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा ने युवा वर्ग को अपने साथ जोड़ने का मूल मंत्र दिया है कि युवा वर्ग को किस प्रकार भाजपा के रंग में रंगा जाए। ऐसा नहीं है कि भाजपा पहली बार युवा वर्ग को अपने साथ जोड़ने का अभियान चला रही है। वास्तविकता तो यह है कि पिछले ढाई दशक से भाजपा और आरएसएस सहित हिंदुत्व से जुड़े तमाम संगठन युवा वर्ग को भगवा रंग में ढालने का प्रयास कर रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सत्ता में आने के बाद इस अभियान में अत्यधिक तेजी आई है, बहुत ज्यादा इस अभियान ने रफ्तार पकड़ी है। इसके प्रभाव हाल ही में हुए हिमाचल विधानसभा के चुनावों में भी देखे गए हैं। हिमाचल में भाजपा चाहे सत्ता से बाहर हो गई हो, लेकिन युवा वर्ग का भाजपा वर्ग में आने का ही परिणाम है कि भाजपा की पराजय का अंतर बहुत कम रहा है। यह सर्वविदित है कि ओपीएस के मुद्दे पर कर्मचारी वर्ग खुलकर कांग्रेस के पक्ष में खड़ा था। ऐसे में कांग्रेस को उम्मीद थी कि विजय का अंतर जो है वो बहुत अधिक होगा। अब ये भाजपा के आंकलन से सामने आ रहा है कि हाल ही में हुए विधानसभा चुनावों में लगभग ढाई लाख युवा मतदाता ऐसा था जिसने पहली अथवा दूसरी बार मताधि अपने मतदान का जो है वो अधिकार, मताधिकार का जो है वो इस्तेमाल किया। भाजपा का दावा है कि इन ढाई लाख में से दो लाख मतदाताओं ने भाजपा के पक्ष में मताधिकार का प्रयोग किया है। ऐसे में मोदी मंत्र को यदि आगे बढ़ाया गया तो आने वाले समय में अधिकांश युवा वर्ग कांग्रेस तथा अन्य विपक्षी दलों से छिटक सकता है। अब कई सवाल दिमाग में आते हैं कि युवा वर्ग जो है वो बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण एक वर्ग है और उस पर किस पार्टी का प्रभाव जो है वो ज्यादा रहेगा और किस तरीके से वो पार्टी उसको अपनी ओर लाती है, ये बड़े सवाल हैं। और कई सवालों के जवाब के लिए हमारे साथ हमारे स्थानीय संपादक विजय पुरी जी जुड़ चुके हैं। सर नमस्कार, आपका स्वागत है।
नमस्कार।
सर, कई सवाल आते हैं। बीजेपी एक स्ट्रांग पार्टी बनकर जो है वो उभरी जरूर है, वहीं कांग्रेस जो है वो कहीं ना कहीं दबी हुई सी इस वक्त के दौर में जो है वो कहीं ना कहीं नजर आती है। क्या लगता है कि अभी कांग्रेस की क्या स्थिति है?
देखिए, कांग्रेस जहाँ तक तो हिमाचल की बात है तो इसमें कोई शक नहीं कि हिमाचल में कांग्रेस ने अपने आप को मजबूत किया है।
हम्म।
मैं आपको ये बताऊं कि ये कहा नहीं जा सकता कि आ, आ, हमेशा किसी एक पार्टी जो का जो है वर्चस्व जो है पूरे देश में रहता है और विशेषकर हिमाचल प्रदेश में तो मैं ये कह सकता हूँ कि पाँच साल के बाद सत्ता परिवर्तन होता रहा है।
हम्म।
उन्नीस सौ पचासी के बाद हमने यही देखा है और इसका मतलब ये है कि आप सीधे तौर पर ये कह सकते हैं कि यहाँ जो है सत्ता परिवर्तन ही होता रहा है। बावजूद इसके भाजपा ने युवा वर्ग में अपना जनाधार बढ़ाया है, ये आपका कहना सही है।
हम्म।
उसके प्रमुख दो कारण हैं। भाजपा की नज़र जो है पहले से ही युवा वर्ग के ऊपर रही है।
हम्म।
मैं आपको बताऊं कि 1975 तक आपातकाल से पहले तब तक जो है वो देश में कांग्रेस ही राज किया करती थी। कांग्रेस के अलावा कोई और राजनीतिक दल सत्ता में था ही नहीं जिसको हम ये कहें कि भाजपा का या किसी कोई अन्य दूसरा जो है विपक्षी दल इसका मुकाबला कर सके।
हम्म।
1975 के बाद जो है छोटे दल आगे आने शुरू हुए और भाजपा ने भी अपना स्थान बनाना शुरू कर दिया था। लेकिन आपको ये भी बताऊं कि आज़ादी के बाद से लेकर शुरू से ही जो है वो आरएसएस जो है वो ये प्रयास करती रही है कि युवा वर्ग को जो है वो हिंदुत्व के उसमें जोड़ा जाए।
हम्म।
आ, उसमें ये था कि जैसे आरएसएस की शाखाएं लगती थी तो आरएसएस की शाखा लगने का मतलब ये था कि आरएसएस के लोग जो है वो भाजपा जो है वो उसको एक तरह से आरएसएस के लोग अपने लिए जोड़ा करते थे। उस उस समय भाजपा तो थी नहीं, लेकिन बावजूद इसके जो है वो आरएसएस का प्रभाव था और हिंदुत्व के प्रति जो है वो युवा वर्ग जुड़ता गया।
हम्म।
उसके बाद जब आ, सत्ता में आने लोग शुरू हुए ये विपक्षी दल जैसे भाजपा, तो उसके बाद से युवा वर्ग को बहुत आगे लाया गया है और आज स्थिति ये है कि अधिकांश युवा वर्ग कांग्रेस तथा अन्य भाजपा के विरोधी दलों से छिटक चुकी है।
हम्म। अब ये कहें कि वो छिटक चुकी है या छिटक रही हैं?
आ, आ, अधिकांश जो हैं वो छिटक चुके हैं और नए जो नई पौध जो जिसको हम यूँ कहेंगे कि जो नए 18 साल से ऊपर के मतदाता उनमें भी अधिकांश, क्योंकि अब अब पारिवारिक परिस्थितियां बदल गई हैं।
हम्म। हम्म।
आ, कांग्रेस ने आज़ादी की लड़ाई लड़ी थी। आज़ादी की लड़ाई के समय जो कांग्रेस के साथ जो लोग जुड़े हुए थे वो लोग उनकी विचारधारा एक अगली पुश्त तक जारी रही और अब जो है उस विचारधारा के लोग धीरे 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 करके जो है वो खर्च हो चुके हैं।
हम्म हम्म। हम्म।
तो अब जो है वो युवा वर्ग अपनी अपनी सुविधाओं को देखते हुए और वो राजनीतिक दलों की प्रयासों को देखते हुए। हाँ, अभी मैं आपको ये बताऊं कि राहुल गांधी ने प्रयास किए हैं कि युवा वर्ग को अपने साथ जोड़ा जाए, शायद कांग्रेस भी इसका महत्व समझने लगी है। भारत जोड़ो यात्रा के दौरान आपने देखा होगा कि युवा वर्ग जो है वो खुलकर सामने आया है और वो जनसभाओं के लिए जो है वो वहाँ खड़ा हुआ और भारत जोड़ो यात्रा के दौरान वो तेईस तेईस चौबीस चौबीस किलोमीटर जो है हर प्रदेश में युवा वर्ग उनके साथ चला है।
हम्म।
तो ऐसे में युवा वर्ग में कांग्रेस भी जोश भरने का प्रयास कर रही है और भविष्य की राजनीति जो होगी वो ये होगी कि युवा वर्ग सामने आएगा, युवा वर्ग होगा तभी आपको जो है वो आ, सत्ता मिल पाएगी।
हम्म। आपने भविष्य की राजनीति की बात की तो बात ये भी कर लेते हैं कि आने वाले जो लोकसभा चुनाव है ज़्यादा दूर नहीं है, क्या लगता है इन चुनावों में क्या कुछ होने वाला है?
देखिए, ये तो जो है वो भविष्य की कोख में छिपा है, लेकिन अभी जो हालात हैं, विपक्ष जो है वो बटा हुआ है और बटे विपक्ष का लाभ बीजेपी को हर हालत में मिलेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप ये गौतम, इसको जरा ये समझने की ज़रूरत है। उन्नीस सौ पचहत्तर से पहले तक और 1975 के बाद ढाई साल के लिए जो जनता दल ने सत्ता प्राप्त की थी, उसके बाद फिर नब्बे के दशक तक कांग्रेस का एक छत्र रा, राज रहा पूरे देश में।
हम्म। जी। हम्म हम्म
इसका मतलब ये नहीं था कि कांग्रेस के कांग्रेस को जो है शत प्रतिशत जनता चाहती थी।
हम्म।
कांग्रेस जो है वो 30-35 प्रतिशत मतदान लेकर जो है देश में राज करती रही और भाजपा जो है वो भाजपा या अन्य विपक्षी दल जो है वो जनाधार ज़्यादा होने के बावजूद भी छिटकते रहे क्योंकि विपक्ष बटा हुआ था।
हम्म। हम्म। हम्म।
आ, उस वक्त जो है चुनाव जब हुआ करते थे कांग्रेस वर्सेस अन्य विपक्षी दल, आज जो चुनाव हो रहे हैं वो भाजपा वर्सेस अन्य विपक्षी दल।
हम्म। हम्म।
तो जो जो मतदान जो होता है, जो जब मतदान बढ़ता है कि कांग्रेस का कैंडिडेट भी खड़ा है, आम आदमी पार्टी का कैंडिडेट भी खड़ा है, अन्य क्षेत्रीय दल भी आ गए सामने, तो ऐसे में जो है आप जो है भाजपा विरोधी मत तो बढ़ गया, लेकिन भाजपा का मत जो है वो एक साथ रहेगा।
हम्म। हम्म।
और मैं आपको बताऊं कि राम मंदिर का मुद्दा आने के बाद एक एक वर्ग जो है वो भाजपा के साथ खुलकर खड़ा है।
हम्म।
वो हिंदुत्व की लड़ाई लड़ रहा हो चाहे उसको कैसे भी कहा जाए, वो वर्ग तो उसका वोट जो है वो बटेगा नहीं, वो भाजपा को ही जाएगा। अन्य मतों को भाजपा किस प्रकार खींच पाती है ये देखना होगा। और आज भी भाजपा ये दावा कर रही है कि जो 19 के चुनावों से ज़्यादा सीटें जो है भाजपा भाजपा को मिलेगी।
हम्म।
पर मैं ये कहूँगा कि बीते कुछ दिनों में जो है वो मोदी जादू, मोदी फैक्टर जो है वो कम हुआ है, इसका असर भाजपा पर ज़रूर पड़ेगा।
हम्म।
लेकिन बावजूद इसके अन्य विपक्षी दलों को एकजुट होकर खड़ा होना होगा अगर भाजपा को पराजित करना है।
हम्म।
और दूसरा ये है कि सबको एक साथ लेकर चलना होगा और अपने लिए ठोस नीति का निर्धारण करना होगा ताकि विपक्ष को मजबूत किया जा सके।
हम्म।
लोकतंत्र में यह जरूरी भी है कि मजबूत विपक्ष हो।
विपक्ष हो, क्योंकि एक सवाल यहाँ पे ये भी आता है कि पुरानी गलतियों से या पुरानी जो भी सिचुएशंस थी उससे बीजेपी ने सीखा, अपने संगठन को मजबूत बनाया, और आज ये भी कहा जाता है कि सबसे ज़्यादा अनुशासन में रहने वाली पार्टी बीजेपी है, या इस वजह से कहा जाता है कि ऊपर हाईकमान ने जो फैसला कर दिया वो हर कोई मानता है। क्या ये कारण है कि अपोजिशन जो है वो बिखरा हुआ है लेकिन बीजेपी संगठित है, ये कहा जा सकता है?
देखिए, जहां तक तो बीजेपी की बात करी, वहां ये मैं कह सकता हूं कि हाईकमान का निर्णय को अंतिम निर्णय माना जाता है, इसमें मतभेद नहीं है।
हम्म। हम्म।
और यदा कदा होता भी है तो बीजेपी के लिए वो कोई बड़ी बात नहीं है। ऐसे जो विरोध करने वाले हैं अपने आप ही भाजपा से छिटक जाते हैं और उनका कोई बहुत लंबा चौड़ा प्रभाव नहीं रहता है।
हम्म।
लेकिन कांग्रेस और दूसरे विपक्षी दलों को इस बारे में सजग रहना होगा, क्योंकि वो हाईकमान जो है वो उतना मजबूत नहीं रहा जितना स्वर्गीय इंदिरा गांधी के समय हुआ करता था कांग्रेस में।
हम्म।
और इसमें मैं ये यूँ कहूँगा कि पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी के अलावा जो है वो कोई ऐसा मजबूत हाईकमान नहीं है जो ठोस निर्णय ले सके, और होता नहीं।
क्योंकि हिमाचल की भी अगर हम बात करें तो एक वक्त था वीरभद्र सिंह जी का, जब कहा जाता था कि सब कुछ कंट्रोल में है, लेकिन उनके जाने के बाद सिचुएशन कुछ अलग नजर आ रही है।
देखिए, हिमाचल में कांग्रेस जो है वीरभद्र सिंह के समय एकजुट थी और उनके उनके नाम की चर्चा होती थी।
हम्म।
आ, ऐसा नहीं है, अब सेकंड लाइन लीडरशिप को आ, समय मिला है और अभी तो महीना सवा महीना हुआ है, इस पर टिप्पणी करना सही नहीं होगा, क्योंकि आने वाले समय में कौन कितना मजबूत होता है और कैसे मजबूत हो, होकर ऊपर निकलते हैं, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा।
कांग्रेस ने विधानसभा चुनाव में तो जीत दर्ज की है, लोकसभा चुनाव बहुत दूर नहीं है, चार सीटें हिमाचल को आती हैं, क्या लगता है?
जी। देखिए, जो पार्टी सत्ता में होती है निश्चित तौर पर एज उसी का ही रहता है। हिमाचल में ये देखा गया है, एक आध बार को छोड़कर एक बार ऐसा भी हुआ कि सत्ता में कांग्रेस थी और चारों की चारों सीटें जो है वो भाजपा के झोली में, भाजपा और हविंका की झोली में चली गई थी।
हम्म। हम्म।
लेकिन आज की परिस्थितियां क्या कहती हैं उसमें हम ये यूं कहें कि आज कांग्रेस की स्थिति मजबूत है। विशेषकर जो है कांग्रेस पहली बार शायद जो है वो हमीरपुर संसदीय क्षेत्र पर मुकाबला देगी लंबे समय के बाद, लगभग ढाई दशकों के बाद। तो ऐसे में देखना है, अभी चुनाव दूर हैं और आने वाले समय में कई रणनीतियाँ बनेंगी के और जो है कई चक्र चलेंगे राजनीति के, तो उसमें क्या बदलाव होते हैं ये देखने वाली बात।
एक आखिरी सवाल कि नौजवानों को अपनी ओर करने के लिए क्या कांग्रेस कोई रणनीति पर काम कर रही है भारत जोड़ो यात्रा के अलावा?
देखिए, हिमाचल में ये कांग्रेस का सौभाग्य है कि वो मुख्यमंत्री बने हैं जो एनएसयूआई से लेकर युवा कांग्रेस के अध्यक्ष भी रहे हैं, एनएसयूआई के अध्यक्ष भी रहे हैं और अब वो मुख्यमंत्री हैं। तो उन्हें एनएसयूआई संगठन का भी अच्छी तरह से अंदाज़ा है कि संगठन में क्या खामियां रहती थी उनके समय। वो युवा कांग्रेस के अध्यक्ष भी रहे हैं, उन्हें युवा कांग्रेस का भी अंदाज़ा है कि वहाँ क्या खामियां थी। वो युवा वर्ग को अपने साथ जोड़ने का हर संभव प्रयास करेंगे और कांग्रेस के अग्रणी संगठनों को सुखविंदर सिंह सुक्खू जो है वो अधिक से अधिक समय देंगे, ऐसा लगता है।
शुक्रिया सर तमाम जानकारी के लिए।
धन्यवाद।
मुद्दा बहुत ज्यादा अहम, क्योंकि युवा पीढ़ी को जिस भी पार्टी ने अपनी ओर किया उसका पलड़ा जो है वो भारी होता हुआ नजर आता है और बीजेपी इस मुहिम में जो है वो जुड़ चुकी है। भगवा रंग में रंगने में जो है वो पूरी कोशिश, कोई कसर छोड़ने के लिए राजी नहीं है। लेकिन क्या कांग्रेस भी उतनी ही शिद्दत से युवा को, नौजवानों को अपनी ओर जो है वो अपनी पार्टी की ओर आकर्षित करने के लिए रणनीतियों पर काम कर रही है? सवालिया निशान है। देखना यही होगा आने वाले चुनाव में हिमाचल में क्या होता है। लोकसभा चुनाव बहुत दूर नहीं है, चार सीटें हैं, कौन उस पर बाजी मारता है यह भी देखना होगा और युवा किस पार्टी का सपोर्ट करते हैं उस पर भी नजर रहेगी। फिलहाल आज के मुद्दे में इतना ही। हिमाचल की खास खबरों के लिए बने रहिए Himachal Today के साथ।